इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई, क्या तकलीफ है इनको?
Hey guys, welcome back. तो आज की वीडियो के अंदर काफ़ी इंपॉर्टेंट updates है जो मैं आपसे शेयर करूंगा। सबसे पहले एसबीएफ जो है कल कोर्ट के अंदर गए हेयरिंग में और जहां पर उन्होंने नॉट गिल्टी प्लीड किया। अब इससे आगे क्या चीज़ें हो सकती हैं उसके बारे में हम बात करेंगे। लेकिन अभी ये लूना का जो कोलैप्स स्टार्ट हुआ, जिसके बाद अगर आप देखोगे लूना कोलैप्स हुआ, थ्री एरो कैपिटल कोलैप्स हुआ, सेल्सियस, ब्लॉकफाई, वॉयजर सब यहाँ पर कोलैप्स हुए, उसके बाद FTX। अब यहाँ पर और बड़े नेम हैं, कुछ फर्म्स हैं जो अगर कोलैप्स होती हैं that can be a big problem. And अब एक्चुअली में एक सिचुएशन फिर से यहाँ पर हो रही है। लास्ट टाइम सीजी और सैम के बीच में आपने कॉन्वर्जेशन देखा था एंड कैसे वो इन दी एंड टर्न आउट हुआ। वैसे ही फिर से एक फाइट जो है दो बड़े एक्सचेंज के फाउंडर्स जो है उनके बीच में हो रही है, दो बिलियनियर्स के बीच में। And in a way it gives an indication कि और वर्स चीज़ें जो है हमको देखने को मिल सकती हैं। अगर ये दो फर्म्स का कोलैप्स हुआ तो ये और डिजास्टर्स हो सकता है। This can be bigger than FTX, this can be bigger than Luna. तो उसके बारे में हम आज के वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं तो कल यहाँ पर सैम बैंकमैन फ्रीड कोर्ट के अंदर हेयरिंग में गए थर्ड ऑफ जनवरी, जिस दिन bitcoin का बर्थडे था। और वहाँ पर बेसिकली कोर्ट में इनको बताना था कि मैं जो मेरे ऊपर चार्जेस लगाए गए हैं क्या मैं उसको लेके गिल्टी हूँ या नहीं हूँ। इन्होंने बोला कि मैं यहाँ पर नॉट गिल्टी हूँ। तो अब इससे बेसिकली होगा यहाँ पर ये कि अब यहाँ पर ट्रायल जो है वो चालू हो जाएगा कि यहाँ पर इसका मतलब ये नहीं है कि वो गिल्टी उनको बोल दिया गया कि आप नॉट गिल्टी हो, ऐसा नहीं है। अब इसमें होगा ये क्योंकि उन्होंने बोला कि मेरी कोई गलती नहीं है, मैं गिल्टी नहीं हूँ, तो यहाँ पर अब इनका ट्रायल जो है वो स्टार्ट होगा। लेकिन उसकी जो ट्रायल की डेट सेट करी गई है वो है सेकेंड ऑफ अक्टूबर 2023, तो इस साल के एंड तक होगा, जहाँ पर अगर इनके ऊपर जो भी चार्जेस लगाए गए हैं उन सब पे ये कन्विक्टेड होते हैं तो 150 ईयर्स का इनको जेल हो सकता है। तो अब ये सेकेंड ऑफ अक्टूबर से ट्रायल स्टार्ट होगा और फिर लॉयर्स अपने प्रेजेंट करेंगे व्यूज़, ये डिफेंड करेंगे एंड फिर ज्यूरी जो डिसीजन देती है उसके बेसिस पे उनके ऊपर डिसीजन आएगा। तो अब इसको लेके आपके क्या व्यू पॉइंट्स है, डू लेट अस नो, क्योंकि सेकेंड ऑफ अक्टूबर 2023 जो है उसके अंदर अभी काफ़ी यहाँ पर टाइम है। लेकिन अब इससे बड़ी चीज़ जो सामने निकल के आ रही है, and something that I have been saying कि अभी बुल मार्केट काफ़ी अच्छा होता है, लेकिन बेयर मार्केट जो होता है वो और भी पैनिक वाला और ट्रबलसम निकलता है, जहाँ पर हमने बड़े बड़े जो कोलैप्स हैं वो देखने को मिले। लूना के साथ यहाँ पर शुरुआत हुई थी, लेकिन अब दो बड़े फर्म जो हैं, क्योंकि ये सब सब बड़ी कंपनीज जो crypto के अंदर है ना, कहीं ना कहीं एक दूसरे के साथ इंटरलिंक्ड है, कुछ ना कुछ सर्विसेज, मनी फ्लो इनके बीच में कुछ ना कुछ होता है, रिलेशन रहता है। तो एक बड़ा कोलैप्स बहुत सारे बड़े फर्म्स को डुबा यहाँ पर सकता है, जो हमने देखा ऑलरेडी कितनी बड़ी फर्म्स जो हैं, FTX कितना बड़ा नाम था, सोचा था कोलैप्स होगा लेकिन होगा कोलैप्स। अब वैसी ही बड़ी अगर फर्म्स आप देखोगे, सेम चीज़ फिर से देखने को मिल रही है जो सैम और सीजी के साथ में हमको होते हुए देखने को मिली थी। अगर आप देखोगे बेसिकली यहाँ पर है विंकलवॉस या ट्विंस, जिनको आप देख सकते हो।
इनको लेके हमने शॉर्ट और पहले वीडियो भी बनाए, but just to remind you, Winklevoss brothers अगर आपको नहीं पता तो Facebook बुक अगर आपने मूवी देखी होगी तो उसके अंदर मार्क जकरबर्ग के अगेंस्ट में इन्होंने काफ़ी अच्छा लॉ सूट विन किया था और इन्होंने काफ़ी मनी उसके अंदर ये जीते थे। साथ में 2012, 2013 के अंदर ये bitcoin के अंदर आ गए थे, दे परचेज bitcoin, और फिर उसके बाद इन्होंने अपना जेमिनी एक्सचेंज खोला। तो बेसिकली यहाँ पर यूएस के जो कस्टमर्स हैं उन्हीं को सर्व करता है। अब यहाँ पर जेमिनी एक्सचेंज के अंदर भी इन्होंने लेंडिंग सर्विसेज दी लोगों को, यूजर को, कि आप आते हो तो अपने crypto डिपॉजिट कर, करो, उस पर आपको हम इंटरेस्ट अर्न करके देंगे, जैसे सारे के सारे एक्सचेंजेस यहाँ पर कर रहे थे। अब यहाँ पर जेमिनी एक्सचेंज, अब बेसिकली होता है कि यूजर को अगर इंटरेस्ट चाहिए तो आप या तो स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट में स्टेकिंग वगैरह के लिए कहीं पर डाल दो, या फिर आप एक्सचेंजेस पे आप डिपॉजिट करते हो। लेकिन ये बड़े फर्म्स जो होते हैं, ये एक्सचेंजेस या बड़ी वीसीज, इनके पास इतने अगर crypto होते हैं बड़े अमाउंट के, तो ये कहाँ पर लेंडिंग के लिए उसको डालें? तो उनके पास यहाँ पर जो ऑप्शन होता है वो होता है यहाँ पर जेनेसिस ट्रेडिंग का। जो जेनेसिस ट्रेडिंग बेसिकली यहाँ पर इंस्टीट्यूशंस जो है उनको एक्सेस देते हैं कि अगर आपको यहाँ पर ट्रेड करना है, बोरो करना है, हेज करना है, तो आप जेनेसिस ट्रेडिंग के अंदर यहाँ पर आप फंड्स को डालो। तो जेमिनी एक्सचेंज ने बेसिकली करा यहाँ पर यह था कि लोगों के जो फंड्स थे अराउंड 900 मिलियन डॉलर्स जो लोगों ने डिपॉजिट किए थे, वो उन्होंने यहाँ से जेनेसिस ट्रेडिंग के अंदर डाले कि ये फंड आपको हम देते हैं, आप इस पर इंटरेस्ट अर्न करो। और जेनेसिस क्या करते थे, वो दूसरे बड़ी वीसीज वगैरह को फंड देते थे और उस पर इंटरेस्ट अर्न करते थे। तो जो इंटरेस्ट आया थोड़ा अपना प्रॉफिट रख लिया, बाकी फिर यहाँ पर इनको रिटर्न कर देते थे। लेकिन अब जेनेसिस के साथ प्रॉब्लम यहाँ पर ये हुई कि जेनेसिस ने थ्री एरो कैपिटल को ऑलमोस्ट 1.1 बिलियन डॉलर्स दिए हुए थे। अब थ्री एरो कैपिटल तो खुद ही डूब गया, तो 1.1 बिलियन डॉलर जो जेनेसिस के यहाँ पर जेनेसिस ट्रेडिंग के थे वो यहाँ पर चले गए। साथ में बीबल के साथ भी उन्होंने कुछ फंड्स लूज किए, लेकिन उसका अमाउंट अभी तक इन्होंने डिस्क्लोज नहीं किया है। 175 मिलियन जो है वो FTX के अंदर स्टक है। एंड ओवरऑल बोला जाता है कि जेनेसिस जो है अभी अंडर वाटर या टोटल मनी लॉस जो है वो अराउंड 1.8 बिलियन डॉलर्स है। दैट्स अ ह्यूज अमाउंट। अब उसी को लेके आप समझ सकते हो यहाँ पर जेमिनाई जो इन्होंने 900 मिलियन डॉलर्स डिपॉजिट किए थे जेनेसिस ट्रेडिंग में, लेकिन अब जेनेसिस क्योंकि अंडर वाटर है तो वो फंड्स वहाँ पर अटके हुए हैं और उनको मिल नहीं रहे हैं। एंड उसी चीज़ को लेके अब लोग भी परेशान हो रहे हैं। इनफैक्ट यूएस के अंदर जो इन्वेस्टर्स हैं वो सू कर रहे हैं यहाँ पर जेमिनाई और उनके फाउंडर्स को बोल के कि आप यहाँ पर इंटरेस्ट बेयरिंग अकाउंट्स ऑफर कर रहे थे, लेकिन आपने उनको एज ए सिक्योरिटीज रजिस्टर नहीं किया था। तो ये इनके लिए प्रॉब्लम हो रही है and that's the main reason जिनके कारण यहाँ पर विंकलवॉस ब्रदर्स हैं उन्होंने यहाँ पर एक ओपन लेटर लिखा। अब ओपन लेटर जो इन्होंने लिखा वो बेसिकली इन्होंने लिखा बैरी सिल्बर्ट के लिए। बैरी सिल्बर्ट कौन है? तो बैरी सिल्बर्ट ओनर है यहाँ पर और फाउंडर है डिजिटल currency ग्रुप के, बहुत बड़ा नाम है crypto इंडस्ट्री में। ये ओन करते हैं कॉइन डेस्क को, ये ओन करते हैं ग्रे स्केल GBTC नाम सुना ही होगा आपने, उसको ओन करते हैं यहाँ पर ये। और साथ में जेनेसिस ट्रेडिंग जो है उनको उसको भी यहाँ पर ये ओन करते हैं। तो ये बेसिकली डिजिटल currency ग्रुप यहाँ पर पेरेंट कंपनी।
तो इनको इन्होंने यहाँ पर ओपन लेटर लिखा और उस ओपन लेटर के अंदर इन्होंने यहाँ पर उनको ये बोला कि यहाँ पर 900 मिलियन जो डॉलर्स हमने जेनेसिस ट्रेडिंग के अंदर दिए थे, ये लोगों के पैसे हैं, जैसे स्कूल टीचर हो गए, कोई पुलिसमैन हो गया, कोई हस्बैंड हो गया, वाइफ, उन्होंने अपनी लाइफ की सेविंग जो है लेंडिंग के लिए जेमिनाई पे डाली थी और हमने वो जेनेसिस ट्रेडिंग के अंदर डाली और 47 डेज से वो विड्रॉल्स हॉल्ट है, हमको वापस यहाँ पर मिल नहीं रहे हैं। तो ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आपसे इतनी मीटिंग वगैरह भी हमने सेटअप करा है, आप मीटिंग पे भी यहाँ पर नहीं आते हो, वो भी डिले वगैरह यहाँ पर हो जाती है। तो उन्होंने बेसिकली यहाँ पर बोला कि हमने जेनेसिस ट्रेडिंग के अंदर ये पैसे दिए थे, लेकिन जेनेसिस ट्रेडिंग यहाँ पर जो डिजिटल currency ग्रुप है, जो यहाँ पर बैरी सिल्बर्ट की पेरेंट कंपनी हो गई यहाँ पर इन सारी फर्म्स की, उनसे वो कुछ पैसे यहाँ पर मांगते हैं अप्रॉक्सीमेटली 1.6 बिलियन डॉलर्स। तो उस अकॉर्डिंग इन अ वे डीसीजी जो है वो पैसे ओ करते हैं यहाँ पर और उनको यहाँ पर जेमिनाई को पे बैक करना चाहिए। तो बेसिकली उन्होंने बोला कि भाई जो पैसे हैं जेनेसिस वगैरह जो भी है, डीसीजी वगैरह, आप लोग हमको यहाँ पर रिटर्न दो। और उन्होंने बोला कि इसका अल्टीमेटिव जो है वो हम दे रहे हैं यहाँ पर एट्थ ऑफ जनवरी। अब इसको लेके यहाँ पर रिप्लाई किया बैरी सिल्बर्ट में, जहां पर उन्होंने बोला कि DCG did not borrow 1.675 billion from Genesis, DCG has never missed any interest payment to Genesis. तो बेसिकली इन्होंने ये चीज़ बोला। तो उसको लेके कैमरॉन ने रिप्लाई किया कि देखो फिर से तुम वही चीज़ बोल रहे हो जो तुमने पहले बोली थी, stop trying to pretend that you and DCG are innocent. तो उनका बेसिकली ये बोला है कि जेनेसिस के साथ जो हुआ है उसको लेके डोंट एक्ट कि डीसीजी और तुम लोगों की कोई इसमें गलती नहीं है। और ये जवाब दो मेरे को, डीसीजी कैसे वो करती है मतलब जेनेसिस को 1.67 बिलियन अगर तुमने बोरो नहीं किया, मतलब अगर तुमको जेनेसिस को पैसे देने इतने तो तभी देने होंगे ना जब तुमने उधार ले रखे हैं, ऐसे फ्री में थोड़ी ना तुम उनको दे दोगे। तो उन्होंने यही चीज़ बोली, बोला कि क्या इस पर तुम कमिट करोगे कि एट्थ ऑफ जनवरी तक इसको सॉल्व करोगे या नहीं करोगे, इसका जवाब यहाँ पर दो। तो इसके बाद बैरी सिल्बर्ट का कुछ रिप्लाई यहाँ पर नहीं आया। अगर आप यही चीज़ देखोगे, यहाँ पर एक शेयर होल्डर को लेटर भी लिखा गया था बैरी की तरफ से, आप देख सकते हो यहाँ पर, जिसके अकॉर्डिंग उन्होंने यहाँ पर ये चीज़ बोली थी कि करंटली डीसीजी जो है वो उनकी लाइबिलिटी है जेनेसिस के साथ अराउंड 575 मिलियन के, मतलब डीसीजी को ये पैसे जेनेसिस को देने जो ड्यू है मई 2023 तक। और ये जो लोन लिए जाते हैं वो बेसिकली इसलिए लिए जाते हैं ताकि यहाँ पर डीसीजी का जो स्टॉक है शेयर होल्डर से उसको यहाँ पर बाय बैक किया जाए। एंड साथ में इन्होंने 1.1 बिलियन का प्रोमिसरी नोट जो है वो भी यहाँ पर दिया है जेनेसिस को, मतलब ये अब वो करते हैं उनको पैसे देने हैं ये जो ड्यू है जून 2032। और ये प्रोमिसरी नोट का जो मेन कारण है वो ये है कि अगर आप देखो कि जेनेसिस 1.1 बिलियन से शॉर्ट थे तो उनके वो पैसे मिसिंग है जो उन्होंने लूज कर दिए एक तरह से थ्री एरो कैपिटल और बाकियों में। तो अब उसको फिल करने के लिए कौन कहाँ से पैसे आएंगे, तो डीसीजी ने ये बोला कि हम 1.1 बिलियन जो है हम जेनेसिस को देंगे, लेकिन हम उसको दे देंगे प्रॉमिस करके कि हम ये जून 2032 तक रिटर्न कर पाएंगे। तो ये इन्होंने चीज़ यहाँ पर बोली, तो इस अकॉर्डिंग वो 1.67 का जाता है। तो अगर आप देख सकते हो इन अ वे यहाँ पर बैरी सिल्बर्ट जो है या डीसीजी जो है पैसे ओ करती है जेनेसिस को। एंड यहाँ पर जो कैमरॉन है विंकलवॉस ब्रदर्स जो है उनका भी बेसिकली यहाँ पर बोलना ये कि अगर यहाँ पर आप पैसे हमने दिए जेनेसिस को, जेनेसिस की पेरेंट कंपनी है डीसीजी, और डीसीजी ने, डीसीजी यहाँ पर पैसे जो है उन्होंने जेनेसिस से ले रखे, तो इन अ वे हमारे पैसे जो है तुम भी उसके अंदर आ गए, तो तुम हमको वापस यहाँ पर पे बैक करो और तुमको अल्टीमेट दे रहे हैं एट्थ ऑफ जनवरी तक कुछ ना कुछ सोल्यूशन करो, नहीं तो प्रॉब्ली ये लॉ सूट वगैरह जो है यहाँ पर स्टार्ट कर सकते हो। तो आप समझ रहे हो कितनी डीप यहाँ पर ये चीज़ हो रही है। And digital currency group is a big name, is a big name in crypto industry. वो खुद ही यहाँ पर और प्रॉब्लम के अंदर है। अगर आप देखोगे करंटली डिजिटल currency ग्रुप के अंदर जो ग्रे स्केल जीबीटीसी आते हैं, उन्होंने ईटीएफ अपना, वो ईटीएफ के लिए उन्होंने यहाँ पर अप्लाई किया है एंड वो कोशिश कर रहे हैं कि वो ईटीएफ के अंदर यहाँ पर कन्वर्ट हो जाए, क्योंकि अगर वो ईटीएफ के अंदर यहाँ पर कन्वर्ट नहीं हुआ तो उनके लिए प्रॉब्लम हो सकती है और उनको कुछ bitcoin यहाँ पर सेल करने पड़ेंगे। ग्रे स्केल जीबीटीसी की वैल्यू आप ऑलरेडी देख सकते हो, यहाँ पर नेगेटिव 48% के अराउंड यहाँ पर चल रही है। अगर आप देखोगे इसको लेके ग्रे स्केल के जो सीईओ उन्होंने अनाउंस किया था कि अगर हमारा यहाँ पर ऐसा होता है कि जीबीटीसी को ईटीएफ के अंदर नहीं कन्वर्ट किया जाता है या प्रॉब्ली कुछ फंड्स रेज नहीं होते, तो हमारी जो होल्डिंग है ये होल्ड करते हैं six hundred and forty three thousand five hundred and seventy two bitcoin, उसके 20% हमको सेल करने पड़ेंगे जो बन जाते हैं hundred and twenty eight thousand bitcoin approximately. और ये क्यों सेल करेंगे? ताकि जीबीटीसी के शेयर जो यहाँ पर नेगेटिव चल रहे हैं, क्योंकि इनके शेयर होल्डर्स हैं वो कैसे इसको सेल करें, क्या उनके पास ऑप्शन है उसको बाय बैक करने के लिए, तो इस कारण से इनको यहाँ पर btc सेल करने पड़े। तो एक क्लियर इंडिकेशन है कि अभी डिजिटल currency ग्रुप जो है उनके ऊपर भी काफ़ी प्रेशर है इस मार्केट के अंदर, पूरे जो कोलैप्स हुए हैं। एंड इन अ वे जैसा मैं बता रहा हूँ, सारी crypto बड़ी फर्म्स जो हैं एक दूसरे से कहीं ना कहीं लिंक्ड हैं और एक का कोलैप्स कहीं ना कहीं किसी को इम्पैक्ट करता है। तो यहाँ पर अभी एक बहुत बड़ा जो चीज़ है हो सकता है हमको आने वाले दिनों के अंदर अनफोल्ड हो। आप ये देखो, दो बड़े बिलियनियर, बड़े वेल नोन गाइज, वो उनको Twitter पे बात करनी पड़ रही है एक दूसरे से आंसर पाने के लिए कि मेरा पैसा कौन देगा, क्या करेगा। और ये फंड किसके हैं? ये यूजर के फंड हैं। 900 मिलियन डॉलर्स किसके? विंकलवॉस ब्रदर्स के नहीं, वो यूजर्स के हैं। तो आप समझ रहे हो इसका बिगर इंपैक्ट कितना बड़ा यहाँ पर हो सकता है। एंड Twitter पे इस तरह से ओपनली फाइट होना, लास्ट टाइम सीजी और सैम के बीच में ऐसी फाइट हुई थी एंड हमने आउटकम देखा उसका क्या हुआ। तो अब डर यही है कि यहाँ पर ये जो चीज़ हो रही है अगर सॉल्व हो जाती है दैट्स बेटर, लेकिन अगर सॉल्व नहीं हुई तो एक और डिजास्टर्स चीज़ हो सकती है। जेमिनी एक्सचेंज यूएस का एक्सचेंज है, वहाँ पर हुआ तो ये एक और केस बन जाएगा FTX के बाद। साथ में अगर डिजिटल currency ग्रुप इनका भी कोलैप्स यहाँ पर हुआ तो it's going to be a problematic situation. Plus SEC की भी नज़र अब ज़्यादा आएगी, क्योंकि जैसा मैंने बताया यहाँ पर काफ़ी जो यूजर्स हैं, इन्वेस्टर्स जो हैं, वो भी यहाँ पर लॉसूट कर रहे हैं विंकलवॉस ब्रदर और जेमिनी के एक्सचेंज में कि बोल के कि तुमने यहाँ पर कैसे हमको ऑफर किया ये सिक्योरिटीज़, और अब क्योंकि उनको पैसे नहीं मिल रहे उनके वापस, तो अब वो उनको सू कर रहे हैं कि हम सू कर देंगे, पैसे रिटर्न करो और ये सारी चीज़ें। So this is what is happening currently here. And साथ में अगर हम यहाँ पर देखेंगे सुजू जो थ्री एरो कैपिटल, जिन्होंने बेसिकली यहाँ पर, जिनके पास 1.1 बिलियन डॉलर्स है जेनेसिस ट्रेडिंग के, उन्होंने यहाँ पर एक चीज़ लिखी जहाँ पर उन्होंने ये बोला कि डीसीजी जो है डिजिटल currency ग्रुप बैरी सिल्बर्ट का, उन्होंने कॉन्स्पायर किया था यहाँ पर FTX के साथ और दोनों ने मिलकर यहाँ पर लूना को अटैक किया था और एस टी ईथ को अटैक किया था। लूना एस टी ईथ हमने दोनों डिटेल में कवर कर रखे कैसे उनकी price एकदम नीचे चली गई थी एंड उसके कारण काफ़ी सब्सटैंशियल लॉस जो है वो थ्री एरो कैपिटल को मिला एंड उस कारण थ्री एरो कैपिटल यहाँ पर कोलैप्स हो गया। एंड उसके बाद जो पूरे इंपैक्ट हुआ उसके कारण यहाँ पर डीसीजी ने फैब्रिकेट किया 1.1 बिलियन का प्रोमिसरी नोट जेनेसिस को, ताकि जेनेसिस का जो गैप है उसको फिल किया जाए। तो जो 1.1 बिलियन डॉलर मिसिंग है उसको लेकर डीसीजी ने बोला कि 1.1 बिलियन हम पे करेंगे 2032 तक, तो उसको फिल करने के लिए ताकि जेनेसिस जो है प्रॉब्लम में नहीं रहे कि जो मिसिंग अमाउंट है हम पे कर देंगे। तो ये उनका बोला है कि उन्होंने फैब्रिकेट किया है। So this is what Su Zhu is saying. तो whatever he is saying, I will also pay attention because all these guys were very close, they were working with each other. तो जो भी मतलब Su Zhu is also not innocent, he also lost lot of money, users fund and companies fund, but still like बहुत सारी चीज़ें हैं जो अब यहाँ पर अनफोल्ड हो रही हैं। बट ये वीडियो बनाने का मेन रीज़न ये था ताकि आप इस चीज़ को लेके भी अपडेटेड रहें एंड आपको भी पता रहे मार्केट में क्या है, क्योंकि अगर ये कोलैप्स होने को हमको देखने को मिलते हैं Gemini and digital currency group का कुछ भी यहाँ पर होता है तो वो और बड़ा मतलब that can be bigger than FTX and Luna. Touchwood ऐसा नहीं हो and they sort it out before eighth of January, लेकिन इट्स इंपॉर्टेंट कि ये चीज़ों के साथ आप अपडेटेड रहो। एंड um, अगर आपके फ्रेंड्स जो हैं उनको भी आप इस चीज़ के बारे में बताना, अगर उनको नहीं पता you can share video with them so that they are careful. And अगर ये चीज़ होती है we can see lower, lower zones, uh, for Bitcoin and other cryptocurrencies as well, because this will be a big impact. इतना सब कुछ ऑलरेडी हो चुका है, अगर ये कोलैप्स होता this can be, these are big names. तो ये है, but that will be short term, overall eventually market will rise up again. लेकिन ये सारी जो चीज़ होंगी उससे फिर रेगुलेशन सारी चीज़ें आएंगी, तो शॉर्ट टर्म पे इंपैक्ट तो उस चीज़ का होगा। तो ये guys overall, uh, what do you think about all this, आपके क्या व्यू पॉइंट है? क्योंकि यहाँ पर क्लियरली दिख रहा है ये बड़ी बड़ी फर्म्स और उनके बिलियनियर्स और सारे के सारे जो गॉड फिगर यहाँ पर बने हुए हैं, they, they have messed up clearly, and उसका जो इम्पैक्ट है वो सिर्फ यूजर्स पे यहाँ पर आ रहा है, उनका तो इतना कुछ फ़र्क नहीं पड़ रहा है। यू हैव सीन अभी एस बी एफ के साथ क्या हो रहा है, बाकी जो, जो, जो लोग हैं जिन्होंने गड़बड़ करी है उनके साथ बी, बी इट डूकॉन, डोकॉन और सुजू, बाकी Alex from Celsius, you have seen. So what, what do you think about this? Do let us know in the comments. And if you like these kind of update, do like, do subscribe. बाकी इन सबके ऊपर शॉर्ट भी कर रखे थे, लेकिन I made this separate video because a few of you were requesting. So, um, uh, तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा डू लाइक, क्योंकि उसके बेसिस पे पता चलता है कि ऐसे लॉन्ग वीडियो ठीक है या फिर, uh, it's, uh, it's too long, we should cut it short, तो इस कारण है। तो इसलिए लाइक करके बता देना अगर आपको अच्छा लगा, and do leave your comments, क्या लगता है आप इन सारी चीज़ों को देख के, डू लेट अस नो। तो गाइस आज की वीडियो में ओवरऑल यही, बाकी मिलेंगे हम नेक्स्ट update के अंदर, तब तक के लिए bye and take care, bye bye.